नमस्कार, EASY CASH POINT का ऑफिशियल चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस नए वीडियो में हम लोग जानेंगे ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट का जो एरर आता है AEPS आधार विड्रॉल करने के दौरान, ये अब नहीं आएगा। इसका क्या है समाधान, हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप किसी भी कंपनी का AEPS चलाते हैं तो ये समस्या कभी ना कभी आपको देखने को मिलता होगा, ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट। अगर अभी तक आपने EASY CASH POINT channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए सही और सटीक जानकारी बराबर लाते रहते हैं। तो ये ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट तभी आता है जब ग्राहक का पैसा निकासी करने का एक लिमिट खत्म हो गया हो। जैसे मान लीजिए कि स्टेट बैंक का जो दिन भर में एक बार पैसा निकालने की लिमिट होता है, तो अगर उस कस्टमर का लिमिट खत्म हो गया हो तो उसके लिए आपको आधार पे सर्विस को यूज करना चाहिए। पहले ये सभी कंपनी में नहीं रहता था, सभी AEPS ID में नहीं रहता था, लेकिन अभी जो भी कंपनी का आप ID चलाते होंगे तो उसमें एक आधार पे सर्विस होता है। अगर आपको जानकारी ना हो तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से संपर्क कर सकते हैं। aadhaar enable payment system जो कि AEPS transaction aadhaar withdrawal से अगर आप पैसे निकासी का काम करते हैं, CSP चलाते हैं, तो आपको आधार पे सर्विस चालू करा लेना चाहिए। इसका एकमात्र समाधान है जो कि ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट, ये तभी एरर आता है जब आपका अकाउंट का विड्रॉल का लिमिट खत्म हो गया हो। जैसे मान लीजिए कि अगर हमारा कोई भी बैंक में अकाउंट है तो हर महीने का एक लिमिट होता है। जैसे महीने में 4 बार ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, किसी किसी बैंक में एक ही बार है, किसी किसी बैंक में 10 बार है। मान लीजिए 10 बार महीने का पैसा निकालने का लिमिट है, अगर मैं 11वें बार निकालूं तो ये एरर देखने को मिल जाएगा। तो इस एरर का समाधान यही है कि आप आधार पे सर्विस के जरिए पैसे निकासी करें। आधार पे सर्विस क्या होता है मैं बता देता हूं। आधार पे सर्विस एक ऐसा सर्विस है जहां से आप ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट का एरर आ रहा हो वैसे ग्राहकों का भी पैसा निकासी कर सकते हैं, जो कि आपके सभी AEPS ID में लगभग अवेलेबल है। तो आधार पे सर्विस के माध्यम से ट्रांजैक्शन अमाउंट एक्सेस लिमिट जैसे एरर का समाधान है, जो कि आप आधार पे सर्विस के माध्यम से आसानी से पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। ये एरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।